नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग सही हो और मेरे चैनल पे आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे Royal Enfield के बाइक्स को लेकर। लोगों के मन में बहुत सारे myths है, तो उनके बारे में थोड़ा सा आज डिटेल में बात करेंगे। कुछ टेक्निकल चीज़ें होगा तो आ, मैं चाहूँगा कि आप ध्यान से सुनिएगा, तो आ, मैं अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगा मेरे हिसाब से। और आ, मैंने आज तक काफ़ी सारे Royal Enfield के बाइक्स चला रखे हैं, इन यहाँ यहाँ तक कि इंटरसेप्टर और जीटी भी चलाया हुआ है, तो मुझे थोड़ा बहुत तो आइडिया हुआ है। और का बाकी जो टेक्निकल स्पेसिफिकेशन वगैरह है उनके बेसिस पे आज जो है हम बात करेंगे। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले जो मिथ आता है Royal Enfield के बाइक्स को लेकर वो है कि बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करता है। जी ये कुछ हद तक सही है और कुछ हद तक गलत भी है, क्योंकि आप हिमालयन ले लो या फिर इंटरसेप्टर और जीटी ले लो तो वो बहुत कम वाइब्रेट वाइब्रेट करता है, फिर भी जो है थोड़ा बहुत बज़ उसमें भी है वो आ, लेकिन classic 350 या फिर बुलेट और मतलब कि स्टैंडर्ड एडिशन जो है वो आप लोगे तो बहुत ज़्यादा वाइब्रेट होता है एक्चुअल में, आ, जब आप उसको हार्ड रेव करते हो तब, क्योंकि Royal Enfield के जितने भी बाइक्स होता है उनमें सब सभी में जो है लॉन्ग स्ट्रोक इंजन आता है, मतलब कि बोर उसका कम होता है और स्ट्रोक ज़्यादा होता है, इसीलिए पिस्टन का जो मतलब ट्रैवल है वो ज़्यादा हो जा हो जाता है। और उसका क्रैंक जो होता है वो भी नॉर्मल बाइकों से थोड़ा सा हैवी होता है, क्योंकि टॉर्क इसमें ज़्यादा चाहिए होता है Royal Enfield के बाइक्स में, क्योंकि जो क्रूज़र बाइक्स होते हैं उसमें टॉर्क की बहुत ज़्यादा नीड होता है। तो इसीलिए इसीलिए क्लासिक और बुलेट में अगर देखोगे तो उसमें लगभग साढ़े आठ से लेकर दस के जी का जो एक क्रैंक दिया जाता है। तो इतना हेवी क्रैंक होने के वजह से जो है जब आप हार्ड रेप करते हो तो इतना हेवी क्रैंक जब तेज़ी से घूमेगा तो थोड़ा बहुत तो वाइब्रेशन होगा, ये एक कॉमन फैक्टर है। तो इसी वजह से जो है जब आप Royal Enfield के बुलेट या फिर क्लासिक को ज़्यादा हाई रेप करते हो तो वो बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करता है। तो चलिए अब सेकंड मिथ के बारे में बात कर लेते हैं। तो सेकंड जो मिथ है लोगों के मन में वो है कि Royal Enfield का बाइक चलाना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। तो ये बिल्कुल नहीं है भाई। <laughs> Royal Enfield का बाइक चलाना जो है उसे हैंडल करना, मतलब कि उसको समझना, मैं कहूँगी कि मैं कहूँगा कि सबसे ज़्यादा आसान है, क्योंकि बहुत ज़्यादा सिंपल बिल्ड है गाड़ी, गाड़ियाँ जो जो भी आता है, यहाँ तक कि इंटरसेप्टर या फिर वो साढ़े छः सौ सी सी का इंजन है, फिर भी जो है बहुत सिंपल बिल्ड है। तो आप आसानी से समझ भी सकते हो गाड़ी को। हाँ थोड़ा सा हेवी ज़रूर होता है क्योंकि बिल्ड क्वालिटी जो है Royal Enfield का हमेशा ही बढ़िया रहा रहा है। आ, वो लोग कोशिश करते हैं कि मेटल पार्ट्स दिया जाए गाड़ी में। तो इसी वजह से जो है Royal Enfield को जाना जाता है। तो इस वजह से Royal Enfield के जितने भी बाइक्स हैं उनका वेट थोड़ा सा हेवी होता है, लेकिन आपके मन में अगर विल पावर हो तो आप ज़रूर चला सकते हो। अब बात कर लेते हैं थर्ड जो मिथ होता है उनके बारे में। तो Royal Enfield का बाइक जो है वो बहुत ज़्यादा साउंड करता है, ऐसे कुछ लोगों का मानना है। तो ये जो बात है बिल्कुल गलत है। Royal Enfield का Royal Enfield का जितने भी बाइक्स आता है वो बहुत स्वीट साउंड करता है, बहुत बेसी एक ग्राउल होता है उसमें। आ, कुछ स्क्वीड्स की वजह से जो है Royal Enfield बदनाम होता है भाई। पता नहीं बहुत लोग जो है यहाँ तक कि साइलेंसर, स्टॉक साइलेंसर को इधर से उधर से छेद करके पता नहीं कैसे कैसे आवाज़ निकलता है। तो वो बहुत इरिटेटिंग लगता है। अगर आप एक Royal Enfield राइडर हो तो वो आप एक ओन करते हो तो <laughs> मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ऐसा ना करो, क्योंकि इससे जो है <laughs> लोग तो आपको कूल नहीं बोलेंगे, उल्टा गाली देंगे भाई। बहुत इरिटेटिंग होता है <laughs> जब आप ऐसे साउंड करते करते जाते हो। स्टॉक साइलेंसर में रखो, उससे क्या होगा आपका गाड़ी का गाड़ी में जो इंजन में बैक प्रेशर भी बहुत अच्छे से बना रहेगा। तो अब फोर्थ मिथ के बारे में बात कर लेते हैं। तो फोर्थ जो मिथ है <laughs> वो है कि Royal Enfield का बाइक जो है उनमें माइलेज कम होता है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि इंटरसेप्टर को भी आप देखोगे तो वो भी 25 से 30 तक माइलेज दे देता है एक 650 सीसी इंजन होने के बावजूद। और classic 350 जो है 350 सीसी होने के बावजूद जो है 40 के अराउंड माइलेज निकलता है, क्योंकि उनमें जो है लॉन्ग स्ट्रोक इंजन होते हैं। तो आ, आप आ, गाड़ी को ढाई हज़ार से लेकर तीन हज़ार आर पी एम पे रखोगे तो आराम से गाड़ी जो है पिक कर लेता है। और उनमें जो है रेड लाइन में रेड लाइनिंग भी जो है वो only five five thousand five hundred से लेकर सिक्स थाउजेंड आर पी एम पे हो जाता है। तो हाई रेव करने का ज़रूरत ही नहीं पड़ता। तो इसी वजह से जो है Royal Enfield का बाइक जो है माइलेज काफ़ी अच्छा देता है, क्योंकि उसका इंजन का बनावट ही कुछ ऐसा होता है, लॉन्ग स्ट्रोक इंजन होता है तो माइलेज बढ़िया रहता है। तो आप बात कर लेते हैं फिफ्थ मिथ के बारे में, जो कि <laughs> लोग कहते हैं बुलेट अगर ज़्यादा गर्म हो जाए, मतलब कि बुलेट एक बार गर्म होने पर कोई भी उसे उसे टच नहीं कर सकता, <laughs> मतलब बहुत तेज़ भागने लगता है ऐसा कुछ। तो आज के टाइम पर देखा जाए तो ये एक मिथ है, और पहले की ज़माने की बात किया जाए तो वहाँ पे ये आ, कुछ हद तक सही था क्योंकि तब के टाइम पर आ, सभी बाइक्स जो थे आर डी थ्री फिफ्टी ले लो आर एक्स हंड्रेड ले लो शोगन वगैरह ले लो सब जो है टू स्ट्रोक इंजन के साथ आते थे। लेकिन एकमात्र बुलेट ही ऐसा था जो फोर स्ट्रोक इंजन के साथ आता था और कास्ट आयरन का उसका इंजन था। और इसी वजह से बुलेट उतना ज़्यादा जल्दी हीट नहीं होता था और इसी वजह से जो है बुलेट को लंबा रेस का घोड़ा माना जाता था। लेकिन आज के टाइम पर अगर आप देखोगे तो आर वन फाइव <laughs> भी या बुलेट थ्री फिफ्टी या फिर classic 350 ले लो आप, उनसे जीत नहीं पाएगा ड्रैग रेस में। और आर वन फाइव वगैरह मतलब एक सौ पचास सी सी या फिर आप सौ सी सी का भी बाइक ले लो, स्प्लेंडर ले लो, वो भी लॉन्ग टूर कर सकता है। अब सिक्स्थ मिथ के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, जो कि है लद्दाख ट्रिप अगर या फिर लॉन्ग राइड अगर कर कर रहे तो आपको बुलेट ही चाहिए या फिर Royal Enfield का कोई बाइक चाहिए। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आज के टाइम पर अगर आपके पास एक स्प्लेंडर भी हो तो भी आप लद्दाख कर सकते हो, लद्दाख का सर्किट कंप्लीट कर सकते हो। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, यूट्यूब पे अगर जाओगे और स्प्लेंड Ladakh on Splendor search search करोगे तो बहुत सारे लोग ऑलरेडी कर चुके हैं ऐसा। हाँ, ऐसा ज़रूर है कि बुलेट अगर लोगे तो बुलेट या फिर Royal Enfield का कोई बाइक लोगे तो उनमें टॉर्क बहुत ज़्यादा होता है, एडिक्वेट टॉर्क होता है। इस वजह से चढ़ाई में आपको थोड़ा सा आसानी से आप चढ़ पाओगे लगेज वगैरह लेके। हालांकि स्प्लेंडर में भी आप चढ़ सकते हो, लेकिन उसमें थोड़ा सा ज़्यादा आपको रेव करना पड़ेगा, थोड़ा सा स्लोली आप चढ़ाई कर पाओगे। लेकिन एनफील्ड में जो है आपको, आप classic 350 उसको भी लो तो उसमें आपको एडिक्वेट एक टॉर्क मिल जाता है, इसी वजह से आपको चढ़ाई करने में थोड़ा सा आसानी रहता है। आ, लेकिन आपके पास स्प्लेंडर हो या फिर कोई 150 सीसी का गाड़ी हो, फिर भी आप जो है लद्दाख का सर्किट बिल्कुल आसानी से कंप्लीट कर सकते हो। कोई भी परेशानी आज के टाइम पर नहीं होने वाला, क्योंकि सभी के सभी में जो है फोर स्ट्रोक इंजन आता है। अब तो बी एस सिक्स आ गया है तो ए फाइव भी आ चुका है और बेहतर टेक्नोलॉजी आपको सभी गाड़ियों में अब मिलने लगा है। तो कूलिंग का जो सिस्टम आता है वो भी आजकल बढ़िया आता है। आर वन फाइव वगैरह, वन अपाची वगैरह में आप ऑयल कूलिंग भी, लिक्विड कूलिंग भी मिल जाता है, तो आसानी से आप उन बाइक्स में टूर कर सकते हो, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा। तो ये जो वीडियो था ये एक मिथ क्लियरिंग वीडियो था, तो आशा करता है करते हैं कि आप लोग समझ पाए होंगे। अगर आप एक एनफील्ड का फ़ैन बॉय हो या फिर एनफील्ड का फ़ैन बॉय ना हो तो कोई भी बुरा मानने वाले बात नहीं है। जो फैक्ट्स है वही मैं बता रहा हूँ। फ़िलहाल एनफील्ड का तो अलग मज़ा है भाई, सब जानते हैं हम लोग। उसका जो डुक डुक फील है वो एक आ, मतलब अलग अलग ही लेवल पर है भाई। तो जो भी एनफील्ड लोन करते हो तो मैं उनसे बस यही कहना चाहूँगा कि उसमें <laughs> उस तरह के, उस तरीका का जो साइलेंसर वगैरह होता है मतलब वो बहुत ज़्यादा नॉइज़ी साइलेंसर वगैरह जो होता है उसको ना लगाया करो, वो एक इलीगल चीज़ है। अगर पकड़े गए तो फाइन, बहुत ज़्यादा फ़ाइन हो सकता है, पाँच हज़ार का फ़ाइन होता है अब। फ़िलहाल वीडियो को जो है यहीं पर ख़त्म करते हैं और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर देना, चैनल को जो है सब्सक्राइब कर देना। और कोई कुछ भी मन में सवाल या सुझाव हो तो कमेंट कर देना, मैं आपके कमेंट का जो है आंसर देने की कोशिश करूँगा। बाकी आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी दूसरे वीडियो में। और अगर आप इंटरसेप्टर classic 350 का वीडियो वगैरह देखना चाहते हो तो आई बटन में मैं लिंक दे दूँगा, वहाँ पे जाके आप देख सकते हो। तो चलिए बाय।